किसान साथियों नमस्कार। अनार में मृगबहार की फ्रूटिंग लेने के लिए पौधों में कौन सी खाद डालनी है, वे पौधों का रख रखाव किस प्रकार से करना है, यह जानकारी प्राप्त करने के लिए मैं nagaur जिले की डेगाना तहसील के अलवास ग्राम में आया हुआ हूँ, जहाँ पर retired bank manager Shri Ramdev ji Deval ने अपने तेरह बीघा खेत में anarkikheti की है। यह बगीचा अब साढ़े तीन वर्ष का हो चुका है। वे अभी हाल ही में इन्होंने हस्तबहार की फसल ली है। आज हम इस वीडियो में anarkabagicha लगाने से लेकर प्रथम उत्पादन व बगीचे के रखरखाव के संबंध में मैनेजर साहब से बात करेंगे। अगर आप Green Rajasthan चैनल पर प्रथम बार आए हैं तो rajasthan की कृषि व बागवानी से संबंधित प्रामाणिक वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, क्योंकि आपका एक छोटा सा प्रयास हमारे लिए बड़ी प्रेरणा का स्रोत बन जाता है। अगर आप anarkikheti करते हैं तो मृग बहार, हस्त बहार व अम्बे बहार आदि नाम आपने अवश्य सुने होंगे। बहार का अर्थ फूल आना होता है। अनार के पौधे पर वर्ष में तीन बार, जून जुलाई में मृग बहार, सितंबर अक्टूबर में हस्त बहार एवं जनवरी फरवरी में अम्बे बहार के रूप में फूल आते हैं। व्यावसायिक उत्पादन की दृष्टि से वर्ष में एक बार अनार की फ्रूटिंग ली जाती है, परंतु ज़्यादातर किसान वर्ष में दो बार अनार की फ्रूटिंग लेते हैं। अनार 120 से 130 दिनों में पकता है, अतः आपको जब भी अनार की फ्रूटिंग लेनी हो फूल तोड़ना बंद कर देना चाहिए। आइए अब मैनेजर साहब से बात करते हैं और इनके जो अनुभव है उनके बारे में चर्चा करते हैं। जैसे पिछले सीजन में आपके उत्पादन कितना हुआ था?
पिछले सीजन में तो उत्पादन पहली सीजन थी तीसरे साल में थे और कुछ मौसम ने साथ नहीं दिया।
पहले सीजन थे आपके ना? अच्छा अच्छा। अच्छा।
लाख डेढ़ लाख की हुई, ज़्यादा तो नहीं हुई, पर मौसम मौसम के कारण से फट गए थे।
अच्छा, तो ऑर्गेनिक में आपने कोई दवाई वगैरह का उपयोग किया नहीं?
हाँ नहीं, दवाई तो पोटास वगैरह तो कम मैंने देना उचित नहीं समझा।
अच्छा अच्छा।
मैंने कहा
तो कई ऑर्गेनिक दवाइयाँ भी आती हैं जिससे वो फल फटने की समस्या पर, जैसे बोरेक्स वगैरह।
वो वो पिछली बार दे नहीं पाया, इस बार दूँगा।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो अच्छा, पहले साल का उत्पादन था तो ज़्यादा नॉलेज नहीं था।
वो पहला पहला अनुभव था साल का। हाँ जी। हाँ, ज़्यादा नहीं।
तो अब की बार इनको इन पौधों को क्या खाद वगैरह दे रहे हैं?
इस बार पर प्लांट करीब चालीस किलो गोबर खाद, नीम की खल, जिप्सम और कोई माइक्रो न्यूट्रिएंट वगैरह।
अच्छा। हाँ हाँ। तो इस गोबर का उपयोग आप कैसे करेंगे?
इसको दस पंद्रह दिन भिगो भिगो के रखूँगा।
हम्म हम्म।
भिगोने के बाद में सूख जाएगी तो इसके अंदर जो भी कोई बीज वगैरह है वो उग जाएँगे, नष्ट हो जाएँगे और तैयार भी हो जाएगी।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा, तो इन सबको मिला करके पौधे के कहाँ पर दिया जाता है?
पर पौधे के ये जहाँ तक इसकी टहनी आई हुई है, यहाँ तक खड्डा खुदवाऊँगा पहले, खड्डा खुदवा के फिर उसके अंदर डाल के।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा। अच्छा पौधे से लगभग तीन फीट दूर आप खाई खुदवा कर उसमें वो पूरा मिश्रण डाल देंगे।
हाँ ढाई तीन ढाई तीन तीन। पूरा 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 मिक्स डाल के फिर ऊपर से रेत डाल दें।
अच्छा तो इतना इतना ये पौधे से बहुत ज़्यादा दूर रह जाएगा ना?
लेकिन इसकी जड़ें यहाँ तक है तो अंतिम टहनी तक देंगे।
अच्छा ये अंतिम जो टहनी है वहाँ तक इसकी जड़ें हैं।
तो जितनी जितनी दूर जड़ जाए जड़ें जितनी दूर से खाना लेगी, उतना ही पौधा मज़बूत होगा।
अच्छा और अच्छा अच्छा। पौधा मज़बूत अच्छा ग्रोथ होगी पौधे की।
हाँ जी।
अच्छा।
ये शुरुआत करवाई थी मैंने अभी थोड़े खड्डे खुदवाए थे, लेकिन मई जून में ये खाद दिलाऊँगा।
हाँ हाँ। अच्छा तो एक साल में एक बार देते हैं?
पर पौधे। हाँ साल में एक बार
अच्छा अच्छा। अगर ये नहीं दे तो पौधों पर क्या प्रभाव पड़ता है?
पौधे फिर वो प्रगति नहीं कर पाएँगे।
अच्छा फ्रूटिंग हाँ हाँ फ्रूट हाँ हाँ।
स्वस्थ स्वस्थ रखने के लिए, है ना? और फ्रूटिंग भी अच्छी आएगी। नहीं तो फ्रूट कमज़ोर होगा और उतना प्रोडक्शन नहीं आएगा।
अच्छा अच्छा। हाँ तो कई लोग इन अनार के पौधों में डीएपी आदि ये चीज़ें भी डालते हैं ना?
डीएपी दो भला ही, लेकिन वो हार्मफुल है।
अच्छा गोबर में जो पौष्टिकता है वो।
हाँ जो गोबर की पौष्टिकता है वो उसमें नहीं है।
हाँ तो फ्रूटिंग तो आपको बहुत अच्छी हो रही है अभी।
हाँ फ्रूटिंग अच्छी।
प्रत्येक पौधे पर लगभग कितने फूल आ रहे हैं अभी?
अब एवरेज तो नहीं है, लेकिन ढाई सौ, तीन सौ, ढाई सौ, तीन सौ।
अच्छा प्रत्येक पौधे पर ढाई सौ से लेकर तीन सौ तक आ, फूल आ रहे हैं।
हाँ ढाई सौ से तीन सौ।
और फल आपने देखे ही हैं तो लगभग साइज़ क्या रहता है आपके यहाँ फलों का?
साइज़ करीब करीब दो सौ, सवा दो सौ ग्राम।
दो सौ सवा दो सौ ग्राम। अच्छा तो आपके कितने बीघा में ये?
ये तेरह बीघा।
तेरह बीघा में। तो इस सीज़न से कितना उत्पादन लेने का अनुमान है आपका?
इस सीज़न में तो अच्छा खासा मिल जाएगा।
अच्छा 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 अच्छा।
पहले तो नहीं कह सकते क्योंकि मौसम का, लेकिन जिस हिसाब से फ्रूटिंग हो रही है, उस हिसाब से तो अच्छा खासा मिल जाएगा।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। ठीक है। अच्छा ये उत्पादन का ये दूसरी सीज़न है आपकी।
हाँ।
और पहले सीज़न से काफ़ी अनुभव भी प्राप्त हुआ आपको?
अनुभव प्राप्त हुआ, कई डॉक्टरों ने बताया कि आपको तीसरे साल फ़सल लेनी नहीं थी, चौथे साल से ही लेनी थी, लेकिन जो भी हाथ खर्चा निकला ले लिया।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म। तो आप बैंक मैनेजर के रूप में जोधपुर कुड़ी बख्तासनी में कौन सी बैंक?
थोड़ी वक्त ने से रिटायर, rajasthan मरुधरा ग्रामीण
तो बैंक मैनेजर की नौकरी करते हुए और जोधपुर जैसे शहर में रहते हुए सेवानिवृत्ति के बाद ये खेती करने का आइडिया आपको कैसा आया?
यूँ है कि नौकरी के अंदर पूरी ज़िंदगी गुलामी की, यह अपना खुद का धंधा है, जो भी मिलेगा अपना मिलेगा, और राष्ट्र के लिए कोई न कोई तो उत्पादन तो देंगे ही देंगे।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। सही बात है। हम्म हम्म।
प्रोडक्शन भी होगा, जैसे इस बार मैं गेहूँ की फ़सल भी कर रहा हूँ थोड़ी बहुत, रायड़ा है, ये पौधे भी है, और विशेषकर स्वास्थ्य के हिसाब से यहाँ बैठा हूँ।
अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म, किसानों को आप क्या सलाह देना चाहेंगे जो परंपरागत खेती मान लो सरसों गेहूँ या मूंग मोट बाजरा आदि खेती करते हैं?
वो सलाह यही है कि आप परंपरागत खेती के साथ साथ ये भी आप करते रहो ताकि ये लंबे टाइम के लिए है।
हम्म हम्म।
शुरू में दो तीन साल आपको सब्र रखनी पड़ेगी, लेकिन आने वाले पंद्रह बीस साल तक आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी।
अच्छा। हम्म।
अब जितना मेरे को ढाई साल में तीन साल में मेहनत करनी पड़ी, अब कोई मेहनत नहीं करनी ज़्यादा।
हाँ हाँ। तो ये हम्म हम्म हम्म।
साल में एक बार खड्डे खुदा के खाद दे दो और बस बहुत।
अच्छा पौधों के बीच में गैप कितना आपके यहाँ रखा हुआ?
ये दस बाई बारह बारह फुट यूँ है।
अच्छा पौधे से पौधे की दूरी दस फीट।
और पौधे से पौधे से पौधे दस दस फीट होनी चाहिए थी, लेकिन दस नहीं है, थोड़ी कम है, थोड़ी कम है।
अच्छा थोड़ी सी कम है। और लाइन टू लाइन दूरी आपके बारह फीट रखी गई है।
बारह फीट लाइन टू लाइन बारह।
तो ये पौधे आप कहाँ से लाए थे?
मैं एबीसी कंपनी अहमदाबाद से लेता है।
एबीसी कंपनी अहमदाबाद।
अहमदाबाद। टिश्यू कल्चर के पौधे हैं।
अच्छा सभी पौधे टिश्यू कल्चर के हैं।
हाँ इसमें बीमारी कम लगती है। गुटी गुटी कल्चर वाला में थोड़ी बीमारी ज़्यादा लगती है, इसमें कम
अच्छा अच्छा अच्छा। तो ये हाइब्रिड पौधे हैं टिश्यू कल्चर के।
हाँ जी, टिश्यू कल्चर
अच्छा अच्छा। तो अहमदाबाद में मिलते हैं।
अहमदाबाद।
कितने रुपए में आए थे पौधे?
मेरे उस टाइम चालीस रुपये में होम डिलीवरी की थी यहाँ फार्म पे।
चालीस रुपये तीन साल पहले।
हाँ पर पौधा।
तो अभी मान लो पचास रुपये हाँ।
अब दस रुपये ज़्यादा हो गए, पचास रुपये हो गए।
अच्छा अच्छा। तो ये पक्षियों आदि की समस्या?
पक्षियों की थोड़ी समस्या रहती है तो पिछली बार तो मैंने वो ओढ़नी वगैरह से ढक ढकवाया था, पर इस बार थोड़ी प्लानिंग है दूसरी कोई जाली वाली लगा के करवाना पड़ेगा।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा पक्षी लगभग कितना नुकसान कर देते हैं?
पंद्रह से बीस परसेंट नुकसान कर देती है।
काफ़ी ज़्यादा नुकसान है।
हाँ बीस परसेंट करीब।
हम्म हम्म। अच्छा सिंचाई कब कब करते हैं?
सिंचाई में हफ़्ते में एक बार पानी देता है।
अच्छा ड्रिप से है ना?
हाँ ज़्यादा पानी की भी ज़रूरत नहीं रहती इसमें चार लीटर पर पौधे के हिसाब हाँ पौधा है।
हम्म हम्म। हाँ ये तो सहनशील पौधा है काफ़ी। हम्म desert के लायक है।
desert लाइक कितने कितनी भी लू पड़ो, कितनी भी बर्फ़ पड़ो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
अच्छा अब की बार पाले का कोई प्रभाव पड़ा इन पर?
पाले का पड़ा था, एक बार जल गए थे पूरे पौधे, और ये आज की तारीख में बिल्कुल तैयार हो गए एकदम।
अच्छा अच्छा। बिल्कुल तैयार हो गए।
एक महीने के अंदर एकदम तैयार हो गए।
हम्म thank you sir. Okay. अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी उपयोगी लगे तो इसी प्रकार के प्रामाणिक वीडियो देखने के लिए Green Rajasthan YouTube channel को सब्सक्राइब अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।